जहिन दोस्तों राहुल गांधी ने प्रेस कान्फरेंस करके जब वो डिस्ट क्वालिफाई हो गए तो प्रेस कान्फरेंस किया और मोदी जी और अदानी के ऊपर जो उनका निक्सस है आरूप लगाते हुए बीस हजार करोड जो की अदानी ग्रूप को मिला था हूँ उसका स अदानी ग्रूप और नरेंदर मोदी जी का जो रिलेस्टिप है उसका खुलासा करते हुए संगीन आरोप लगाया है तो क्या हम मानके चलते हैं कि इस तरीके से आरोप प्रत्यारोप जो है वो राजनीती में चलता रहेगा इस तरीके से राहुल गांधी ने जो आरोप दिया है केजरिवाल साब ने उस स्पीच को मैं आप लोगों के सामने दिल्ली विधान सभा के सोजन्ने के माध्यम से आपके सामने रखता हूं अभी कुछ दिन पहले बीजेपी का एक बहुत बड़ा नेता मिला मिला मिर को उससे काफी लंबी चर्चा होई मेरी और उसने जो बाते बताई वो इतनी चौकाने वाली थी कि आप सब सुनोगे तो रॉंग ते खड़े हो जाएंगे उसने मेर से पूछा कि केजरिवाल जी आपको क्या लगता है मोधी जी अड़ानी की इतनी मदद क्यों करते हैं मैंने का दोस्त हैं दोनों इसलिए करते हैं कहते हैं अपनी वाइफ के लिए कुछ नहीं करा अपनी मा के लिए कुछ नहीं करा उनके भाई गुजरात में रहते हैं उनके लिए किसी रिष्टेदार के लिए कुछ नहीं करा राजनीतिक गुरू के लिए कुछ नहीं किया वो अपने दोस्त के लिए इतना कुछ करेंगे ऐसा कै से हो सकता है दोस्त पर इतने महरवान क्यों है ऐसी भी क्या दोस्ति है आज के जमाने में कौन कोई भाई के लिए कुछ नहीं करता है दोस्त के लिए कौन करता है तो मैंने का फिर क्या मामला है किता है अब खुद सोचो इतना बड़ा क्राइसिस हुआ हिंडन की रिपोर्ट ही चारों तरफ थूथू हुई पूरा क्रैश कर गया अडानी ग्रूप मोधी जी इतने स्वार थी आदमी है कि अगर केवल मामला दोस्ती तक होता तो दो मिनट में उसको साइड करते हैं और कहते हैं मेरा कोई लेना देना नहीं से अभी भी उसको बचाने में लगे हुए ह कभी SBI को कह रहे हैं इसको पैसे दो आज अख़बार में आया PFF वालों को भी बोला इसको पैसे दो सारी एजंसे अभी भी उसको पूरी तरह से उसको बचाने में लगे हुए है तो मैं भी आचंबे में रह गया कि मामला तो कुछ अलगी है क्यों ऐसा भी क्या दोस्त हो ग तर्दियोगल से वो उसको अभी भी बचाने में लगे हुए और उसने मेरे को बताया कि मैंने का फिर मामला क्या है तो कहता है जी अडानी तो केवल फ्रंट है अडानी में सारा पैसा मोदी का लगा हुआ है मैंने का ये कैसे हो सकता है ये नहीं हो सकता कहते हैं अडानी के अंदर सारा पैसा मोदी जी का लगा हुआ है अडानी केवल फ्रंट है अडानी तो केवल मोदी जी का पैसा मैनेज करता है मैनेजर है उसको 10% 15% 20% इतनी कमिशन मिलती है बाकि सारा का सारा पैसा मोदी जी का अडानी नहीं डूबेगा मोधी जी डूबेंगे जिस दिन अडानी डूबा उस दिन मोधी जी डूबेंगे मैंने का यार उनको पैसे की क्या जरूरत है प्रधान मंतरी जी को मोधी जी को उनके ना आगे कोई ना पीछे कोई उनको क्या पैसे के जरूरत है तो कहता है सर पैसे की हवस होती है लत होती है कहता है इतने दुनिया में इतने बड़े बड़े अमीर आदमी है उनको कोई अब और पैसे की थोड़ी जरूरत है लगे पड़े हैं सारे और पैसा और पैसा और पैसा बोला हवस होती है बोला जिस दिन अडानी दुनिया का सेकंड रिचस्ट मैन बना था अडानी दुनिया का सेकंड रिचस्ट मैन नहीं बना था मोदी जी दुनिया के सेकंड रिचस्ट मैन बने थे और अब मोदी जी का खवाब है उनका सपना है कि वो दुनिया की रिचस्ट मैं बनना चाहते हैं पहले विद्धों मैं एक दम शौक हो गया कि अडानी के अंदर सारा पैसा मोदी जी का लगा है फिर वे दिरे दिरे उसने एक एक करके बाते खोल के समझानी चालो की कहता है मौधी जी श्रीलंका गए श्रीलंका के राश्टपती राजापक्षा है राजापक्षा को मोधी जी ने जबरदस्थि करके वहां का विंड प्रोजेक्ट अडानी को दिलाया क्यों दिलाया मैं आप लोगों से पूछना चाता हूँ वाप में से कोई विदेश जाएगा तो वहां की किसी एजन्सी को जबरदस्ती करके अपने भाई को रिष्टदार को थेका दिला क्या होगे क्या ऐसे कोई करता है क्या मोधी जी ने जब अरदस्ती राज़ पाक्षा के उपर प्रेशर डालके वहाँ का विंड प्रोजेक्ट अडानी को दिलाया अडानी को नहीं दिलाया खुद लिया वो प्रोजेक्ट वो मोधी जी का प्रोजेक्ट है वो अडानी का प्रोजेक्ट नी है और ये बात कैसे निकली वहाँ का जो बिजली बोर्ड है श्री लंका का जैसे अपने या स्टेंडिंग कमिटी है असेमली की पार्लेमेंट की स्टेंडिंग कमिटी है वैसे उनकी भी पार्लेमेंट की स्टेंडिंग कमिटी होती है तो वहाँ पे पार्लेमेंट की श्री लंका कि पार्लियमेंट की स्टेंडिंग कमिटी ने जब उनके बिजली बोर्ड के चेर्मेन को बुलाया और बोले तुने ये प्रोजेक्ट अडानी को क्यू दिया तो उसने का जी राजा पाक्षा साब ने मिर को बुलाया था उन्होंने का मोदी जी में रुपे बहुत प्रेशर डाल रहे हैं कि ये प्रोजेक्ट अडानी को दो मोदी जी बांगलादेश गए बांगलेदेश वालों को बिजली खरीदनी थी पंद्रा सो मेगवाट बिजली 25 साल के लिए मोदी जी ने वो प्रोजेक्ट भी अडानी जी को दिला दिया अडानी को नहीं दिलाया मोदी जी ने वो प्रोजेक्ट खुद लिया 25 साल तक पंद्रा सो मेगवाट बिजली खरीदेने का प्रोजेक्ट बांगलादेश का वो भी मोधी जी ले आए अपने नाम पर इसराइल गए इसराइल के साथ भारक ने कई सारे रक्षा सौधा किये रक्षा सौधे वो सारे के सारे रक्षा सौधे अडानी को दे दिये अडानी को नहीं दिये मोधी जी ने खुद ले अभी यह लμάघी दो-तिन साल पहले चे एइरपोर्ट की निलानी हूए प्राइवाटाईजेशन के लिए सरकार मारें उनकी निलानी करीविडेशन के लिए प्राइवड प्लियरा के लोगों उनसमें कंडिशन थी कि उसी को दिया जाएंगे ये एरपोर्ट जिसने पहले एरपोर्ट का काम करका है हर सरकारी ठेके में होती है हम सड़क बनाते हैं कहते हैं भी सड़क जिसको ठेकेदार को सड़क बनाने का एक्सपिरियंस है उसी को दिया जाएगा हम building बनाते हैं हम कहते हैं बही पाईए पानी के water treatment plant लगाते हैं हम कहते हैं बही जिसने WTP water treatment plant इतने लगा रखे हैं उसी को दिया जाएगा हम सीवेज ट्रीटमेंट प्रांट बनाते हैं हम कहते हैं जिसको 20 साल का experience है 15 साल का है उसी को इसमें भी ये condition थी कि जिसने इतने साल तक airport चलाने का काम कर रखा उसी को दिया जाएगा अब अणानी ने तो करनी है मोदीजी ने तो करनी रखा था अडानी ने तो करनी रखा था तो क्या करते आखरी मोमेंट पे वो condition हटा दी गए बोले कोई experience के जुरूरत नहीं छे airport निलामी पे थे छे के छे airport अडानी को दे दिये अडानी को नी दिये मोदीजी ने वो खुद छे के छे airport खुद अपने नाम कर लिए आज 2021 नवंबर में airport टेक ओवर किये 2023 देड़ साल हुआ है देड़ साल के अंदर आज airport का 30% पूरे देश का airport का जितना दंदा है बिजनस है उसका 30% business जो है वो मोदी जी के पास है 30% देड़ साल के अंदर इतना बड़ा भारत देश इतने airport 30% airport का business आज मोदी जी के पास है एक और बड़ी interesting चीज हो रही है ये ED और CBI को इस्तेमाल करके बंदूग यहां रखके लोगों की factory चीनी जा रही है मतलब 10 October 2018 को 10 October 2018 को Krishna Patnam Port के उपर income tax की रेड हुई और 6 April 2020 को डेड साल बाद वो पूरा airport अडानी ने खरीद लिया उसके यहां बंदूख रखके उसको का या तो देदे और या चीनी तो वो अडानी ने नहीं खरीदा वो मोदी जी के पास चला गया Krishna Patnam airport 10 December 2020 को ACC और Amboja Cement पे रेड हुई और दो साल बाद 16 October 2022 को दोनों Cement Plant मोदी जी के पास चला गया 2020 जुलाई को मुंबई एरपोर्ट का मालिक था जीवी के उसके उपर CBI और E.D. की रेड हुई है फायर हुई और एक महिने बाद मुंबई एरपोर्ट जो है हुँ मोदी जी के पास चला गया अडानी के पास चला गया तो E.D. और CBI पे रेड कराते हैं उसको धमकाते हैं फैक्टरी वाले को कंपनी वाले को कि या तो जेल जा और या तरी फैक्टरी हमको ले दे ये इदर तो सुनते थे हर्याने की तरफ पूरे देश के अंदर ये इतनी गुंडा गर्दी मची पड़ी है की E.D. की रेड करा देते हैं CBA की रेड करा देते हैं यह बंदूख रखते हैं और कहते हैं यह तो फैक्टरी दे दे और या जेल जा इन्होंने अभी थोड़े जिन पहले ओर निकाला की सारे जितने पावर प्लांट हैं जितनी राज्य सरकारे हैं पंजाब सरकार के हमारी जो सरकार हैं उनके पास भी ओरर आया सारी सरकारों को जितना उनका कोईले की रिक्वार्मेंट है उसमें से 10% कोईला इंपोर्टेड इस्तिमाल करना पड़ेगा और इंपोर्ट केवल मोदी जी करते थे अडानी करता था तो इसका मतलब आपको 10% अपना कोईला कंपलसरी जरूर की नहीं है आपको कोईले की लेकिन 10% कोईला आपको अडानी से खरीदना पड़ेगा हमारे देश का कोईला 2000 रुपे टन है इंपोर्टेड कोईला 20,000 रुपे टन है दस गुना दाम के उपर आपको अडानी से यानि कि मोदी जी से कोईला खरीदना पड़ेगा इन्होंने सुप्रीम कोट का एक और जब कोईला घुटाला हुआ था अपने देश के अंदर तो सुप्रीम कोट ने आदेश दिया था कि अब कोईले की खदाने किसी भी प्राइविट वाले को नहीं दी जाएंगी सारी खदाने सरकारे तो इन्होंने कुछ खदाने राजस्तान सरकार को दे दी कुछ खदाने 36 गड़ सरकार को कुछ खदाने पुझाब सरकार को सरकारों में बांट दी बाकी पूरे देश में इस केवल राज्य सरकारों के पास खदानी है केवल अडानी के केस में उन्होंने एक्सेब्शन करके अडानी को कोईले की खदाने दे लिए और उसमें भी ऑर्डर कर दिया कि 4000 कैलोری से कम वाला कोईला जो है उसको रिजेटेड माल बनाआ जाएगा जब कि वो सबसे अच्छा कोईला माना जाता है और वो रिजेक्टेड माल इसको फ्री में मलता है तो कम से कम 2800 करोड रुड़ का कोईला हर साल फ्री में मोधी जी ले जाते हैं 2800 करोड रुपए का कोईला हमारी ख़दानों से हर साल मोधी जी निकाल के ले जा गए 2014 में अभी जो अतिशी जी ने कहा 2014 में अडामी जी की यानि की मोधी जी की जायदाद 50,000 करोड की थी 7 साल बाद इनकी जायदाद हो गई 11.5 ग्यारा लाख करोड मोधी जी इतना पैसा लेके कहा जाओगे 11.5 ग्यारा लाख करोड रुपए की जायदाद 7 साल में इतना लूट लिया अपने देश को 2014 में 609 नमबर पे थे अब ये सेकेंड रिचेस्ट बन गए अब रिचेस्ट बनना चाहते हैं लेकिन कुद्रत कुद्रत है कुद्रत तो बड़ी ताकत वर है किसने सोचा था एक दिन हिंडनवर्ग रिपोर्ट आएगी और 24 गंटे के अंदर सारा तहस नहस हो जाएगा 1947 से लेके 2014 तक 67 साल में भारत देश ने सारी सरकारे जितनी आई सने मिलके 95 लाख करोड रुपे का करजा लिया था भारत सरकार में 2014 से 1978 साल के अंदर 85 लाख करोड रुपे का करजा ले लिया दुगने से भी जागा जितना 67 साल में लिया था पेट काट के टैक्स देते हो अपने बच्चों का पेट काट के टैक्स देते हो, दूद पे, धई पे, हर चीज पे GST देते हो, वो GST का पैसा जाता है, जनता की उसमें खजाने में वहां से वो जाता है, डानी के खजाने में और वहां से वो जाता है, मोधी जी रे खजाने में, दोनों हाथों से लूट कुछ नहीं छोड़ा सब कुछ लूट रहे हैं जितना कॉंग्रेस ने 75 साल में नहीं लूटा उससे 10 दुना इन्हों ने 7 साल के अंदर 8 साल के अंदर लूट लिया देश को अडानी का क्या रोल है इसमें मोधी जी कम पड़े लिखे हैं उनको समझ नहीं है कि करना क्या अडानी आके बताता है पैसा यहां लगा लो इस देश में चलते हैं वहां की एक अंपनी खरीद लेते हैं एडी को और सीबिया को इसके पीछे लगा दो वो सारा मैनेजमेंट करता है दिमाग उसका पैसा मोधी जी का उसके बदले में उसको पता नहीं दस परसेंट, फंदरा परसेंट, बीस परसेंट कितनी कमिशन मिलती है लेकिन दिमाग सारा अडानी का है और मेरे को ज़्यादा चिंता इस बात की है अध्यक्ष महोदे प्रधान मंत्री जी कम पड़े लिखे हैं, उनको कम समझ में आता है लोग आके उनको कुछ न कुछ न कुछ कहीं भी जाते हैं, या कोई विदेश से आता है उसके जो भी विदेश से नेता आता है या कहीं जाते हैं, तो दो ही कंडिशन होती है एक तो उसको कहते हैं भी गले मिले तो फोटो खिचा ले गले मिले फोटो खिचा ले पार्क में घूम ले तो फोटो खिचाने के लिए उसको कहा जाता है भी फोटो खिचा ले और दूसरा उसको कहा जाता है भी अडानी को ये ठेका दे दे अडानी को ये ठेका दे और कोई क देश यह जो गोरे हैं ना बहुत चतूर हैं बहुत चलाक हैं यह ऐसे इतने भोले वाले नहीं हैं कि यहां पर आए और कह गए मोदी जी दुनिया के वो पता नहीं किस किस चीज पर साइन कराके ले जाते हैं पता ही नहीं चलता बदले में क्या साइन कराके ले जाते हैं यही तारीफ करते थे और पता नहीं किस की चीज़ पर साइन करा के ले गए सौ साल के अंदर पूरा देश अंग्रेजियों ने कबजा कर लिया वो ही हाल अब होरा अपने देश का कि हमारे कम पढ़े लिखे प्रधानमंत्री हैं पैसे की हवस है और मतलब जो भी आता है दो लाइन उसमें बोल दे गले मिले पार्क में घूम ले अडानी को दो कमपनियों का ठेका दे दे बदले में पता नहीं देश का क्या क्या बेच दिया है इन लोगा ने बहुत चिंता है हम लोगों को देश की इस वक्त जिस दोर से देश गुजर रहा है मुझे लगता है कि आजादी चा के प्रस्ताव का समर्थन करता हूं अब इनका जो यह स्पीच है वो कंप्लीट हुआ कंक्लूड हुआ इस स्पीच को सुनने के बाद जनता के मन में क्या विचार आ रहे हैं जरूर इस वीडियो को देखने के बाद सेर कीजिए और आप बताई कि क्या इनके अगेंस्ट की जरूर होना चाहिए दोस्तों अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसको लाइक कीजिए सेर कीजिए सब्स्राइब कीजिए थैंक यू थैंक यू फेरी मच पर डिस कसा